आप सभी को Chhayansh आज से एक नया सब्जेक्ट अपने ग्रुप पर ऐड कर रहा है प्लेलिस्ट में, जिसका नाम है Current Affair. ये weekly current affair होगा। यदि आपका सपोर्ट मिलता है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा व्यू, लाइक, कमेंट आते हैं, खासतौर से लाइक अगर ज़्यादा आते हैं, तो यह हर रविवार को आएगा, जिसमें हम हफ्ते भर पर चर्चा करेंगे जो भी घटनाक्रम हुआ है। इसके अलावा मैं अपना परिचय बता दूं, Current Affair को लेकर मैं लगातार चार साल से weekly current affair बना रहा हूं, जो कि हार्ड कॉपी में होता था, तो जो भी Chhayansh के रेगुलर स्टूडेंट हैं उनको मैं देता था Chhayansh classes में। ओके, तो अब इसमें हम क्या करने वाले हैं, तो इस वीडियो में मैं एक जुलाई से लेकर दस जुलाई के बीच का Current Affair डिस्कस करूंगा। इसके अलावा महत्वपूर्ण पॉइंट, इसमें जो दस महत्वपूर्ण पॉइंट हैं उसको मैंने उठाया है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इसमें जो एमपी है उसको ज़्यादा फोकस रखा जाएगा, मतलब एमपी का Current Affair बहुत ज़्यादा फोकस रखा जाएगा। इसके अलावा योजनाएं, दिवस और जो राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय महत्वपूर्ण घटनाक्रम हैं उन पर फोकस रखा जाएगा। और यदि कोई विशेष राज्य है और जो उपलब्धि लेकर आया है तो उनको भी हम इस Current Affair में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो पहला क्वेश्चन यही है कि हाल ही में एशिया की सबसे बड़े सोलर प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया? ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश या इसमें से कोई नहीं। तो अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो ज़रूर आपने ये वीडियो नहीं देखा होगा, लेकिन अगर आप पहले सब्सक्राइब कर चुके हैं तो कुछ दिन पहले मैंने वीडियो डाला था जिसकी डिटेल जानकारी दी थी कि एशिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट मध्य प्रदेश में बन रहा है और मध्य प्रदेश के रीवा में ये बना है। सौर ऊर्जा प्लांट है ये रीवा में, तो इसको आप देख सकते हैं, ultra Rewa ultra solar plant, तो इसको आप देख सकते हैं, ये वीडियो अलग से बनाया गया है। ओके, तो इसका आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं आगे। हाल ही में विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया गया? तो ऑप्शन है आपके दस जुलाई, नौ जुलाई, ग्यारह जुलाई या इसमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखें, जो विश्व जनसंख्या दिवस है वह मनाया गया था ग्यारह जुलाई। अब इसमें मैं आपको बता दूं, कई बार जनसंख्या को लेकर पूछा जाता है कि यह क्या किस उद्देश्य को लेकर बनाया जाता है। तो इसके मुख्यतः तीन उद्देश्य होते हैं। एक तो बढ़ती जनसंख्या को रोकने का प्रयास करना, दूसरी बात महिला पुरुष में जो असमानता होती है उसको दूर करना, और जनसंख्या वृद्धि को रोकने के सतत उपाय करना और जनसंख्या के प्रति जागरूकता करना। तो ये तीन उपाय हैं, फिर से मैं बोल दे रहा हूँ। एक तो जनसंख्या के जो वृद्धि होती है उसको रोकने का प्रयास करना, दूसरा बढ़ती जनसंख्या को रोकना, और तीसरा होता है महिला प्लस पुरुष में जो असमानता है उसको रोकना। अगले क्वेश्चन पर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, आप मुझे बताओ, हाल ही में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का नया अध्यक्ष किसे, किसे बनाया गया है?
पहला ऑप्शन है सुमंत मिश्रा को, दूसरा है प्रकाश मित्तल, तीसरा है श्रीकांत माधव वैद्य और चौथा है इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा श्रीकांत माधव वैद्य। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति, माफ कीजिएगा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आसपास नामक हेल्पलाइन शुरू की है? तो ऑप्शन है पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश या इसमें से कोई नहीं। तो यह जो योजना है, यह योजना चालू की है मध्य प्रदेश सरकार ने। यह पुलिस द्वारा चलाई गई योजना है। इसमें इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो जो भी डिप्रेशन में होते हैं उनके लिए प्रयास करना ताकि डिप्रेशन में ना जाएं, और ख़ास तौर से सुसाइड सुसाइड केस जो मध्य प्रदेश में लगातार बढ़ रहे हैं, खासतौर से किसानों को लेकर, उनको रोकने का ये मुख्य उद्देश्य है इस योजना को लेकर। अगली योजना है, हाल ही में किस सर, राज्य सरकार ने इंतजार आपका अभियान शुरू किया है? आपके ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश या इसमें से कोई नहीं। तो इसका भी जो आंसर है वह है मध्य प्रदेश। अब यह कैसा अभियान है इसको समझ लो जरा। सोशल मीडिया जो साइट हैं जैसे व्हाट्सअप है, इंस्टाग्राम है या आपका फेसबुक है, तो उस पर क्या होगा, दर्शनीय स्थल, मध्य प्रदेश सरकार दर्शनीय स्थल प्रसारित करेगी ताकि पर्यटकों को ज़्यादा से ज़्यादा आकर्षित किया जाए, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण जो पर्यटन है वो काफ़ी कम हो गया है, इसलिए इस योजना का नाम रखा गया है इंतजार आपका अभियान। ओके, अगली अगले पॉइंट पर बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है, हाल ही में, माफ कीजिए, हाल ही में राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन है आपके 29 जून, 1 जुलाई, 30 जून या इसमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखें जो राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस है वह मनाया जाता है 1 जुलाई। हाल ही में नागौद पुलिस स्टेशन को देश का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया, यह किस राज्य में है? पहला ऑप्शन है राजस्थान, दूसरा ऑप्शन है मेघालय, तीसरा ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश और चौथा ऑप्शन है इसमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखें इसका सही आंसर है हिमाचल प्रदेश।
हाल ही में किल कोरोना अभियान किस राज्य में चालू हुआ? पहला विकल्प है मध्य प्रदेश, दूसरा विकल्प है उत्तर प्रदेश, तीसरा विकल्प है पश्चिम बंगाल और चौथा विकल्प है महाराष्ट्र। तो यदि आप इस चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं तो कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था, पूरी जानकारी दी थी। इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। यदि आपने यह वीडियो नहीं देखा हो तो इस वीडियो को आप देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण योजना है। किल कोरोना अभियान जो है वो मध्य प्रदेश में 1 जुलाई 2020 को आरंभ हुआ था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, इस अभियान में केवल और केवल कोरोना की जांच नहीं होगी, इसमें अन्य अमेरिक जो मलेरिया वगैरह है उनकी भी जांच होगी। इसके अलावा यह भी मैं आपको बता दूं कि यह जो योजना है यह पूरे मध्य प्रदेश के सारे जिलों में लागू होगी और इसमें केवल कोरोना की जांच नहीं होगी, इसके अलावा मलेरिया और जो वायरस वाली बीमारियां हैं उन पर भी जांच होगी। ओके।
यदि आपने यह वीडियो ध्यान से देखा है तो क्या आप कमेंट बॉक्स में आज बता सकते हैं कि इस पूरे वीडियो में हमने मध्य प्रदेश की कितनी योजना और अभियानों को शामिल किया है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइए, मुझे बहुत खुशी होगी। मिलते हैं अगली क्लास में। साफ रहिए, सुरक्षित रहिए, अपने घर पर रहिए। धन्यवाद।